मिशन के निश्चित्ता और अनिश्चित्ता के बीच बहुत ही महीन अंतर होता है जिससे की एक मिशन सफल या आसफल होता है लेकिन ना हम ठके ना हम हारे हमने अपनी पिछली कमियों को सुधारते हुए आज पूरी तरह से आस्वस्त किया है कि लैंड माडियूल निश्चित तौर पे चंद्रमा के सता पर सेफ और साफ प्रैंडिंग करेगा सभी तर्सकों के जानकारी के लिए अब हम इस्टो के अब तक के सभी लूनन मिसन्स की संग्षिप्त विवरण प्रस्तुत करेंगे जी हाँ इस्टो का पहला मून मिसन चंद्रयान वन अक्टूबर 2008 में PSLB राकेट के द्वारा सफलता पुरवक प्रक्षेपित किया गया था चंद्रयान वन चंद्रमा के सता पर पानी की खोश करके पहले ही इतिहास रच चुका है यही कारण है कि आज कल विस्टो के तमाम अंतरिक्ष वैग्यानिक और इस्पेस एजन्सियां चंद्रमा को और करीब से जानने के लिए उत्सुक दिख रही है अगर हम बात करें चंद्रयान दो की जो इस्टो का दूसरा मून मिशन है जुलाई 2019 में इस्टो के सबसे ताकतवर राकेट LBM-3 द्वारा सफलता प्रुवक प्रक्षेपित किया गया था और आज भी लगभग 4 साल बाद यह चंद्रमा के 100 किलोमेटर के सर्कुलर आर्बिट में घूमते हुए बहुत ही उत्तम क्वालिटी का डेटा प्रदान कर रहा है मिसन के प्रारम में इसकी आयू एक साल निर्धारित की गई थी परन्त LBM-3 द्वारा बहुत ही सटीक इंजेक्शन और मिसन मैनेजमेंट के वजह से चंद्रयान दो काफी लंबे समय तक कार्यरत रहेगा अब तक चंद्रयान दो चंद्रमा की लगभग सभी भागों का चित्र ले चुका है इसका एक बहुत ही महत्यपूर्ट पेलोड वय चारसी यानि की आर्बिटर हाई रिजूलिशन कैमरा बिश्रो का सबसे बहतरीन कैमरा है जो की चंद्रमा के सता का लागातार पिक्चर भ अब ही आपने मिश्रा जी के द्वारा सुना इस रोख के अब तक के लूनार मिशन्स का विबरन अब चलते हैं टूर्स चंद्रयान नमस्कार इस रोख के इस महाविशन का विबरन अब चलते हैं से जुडने के लिए आप साधर आम अंत्रित हैं मैं पद्मदेव मिश्रा अपने को होस्ट स्रीमती आरुसी से एठ के साथ आप सभी को और देश-विदेश से जुड़े सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करता हूं 23 अगस 2023 आज की साम इसरो के वैज्यानिकों और सभी अंत्रिक्ष वैज्यानिकों के साथ लैंडर माडियूल को चंद्रवा के सता पर उतरने के अयतिहासिक पलो को देखने के लिए तैयार और उत्सुक हैं जी हाँ, इसरो के गौरोपूर इतिहास में एक और अध्याय जुणने जा रहा है और आज हम सब लोग इसके साक्षी वनेंगे आप ए सारे विज्यूल्स अपने स्क्रीन पर इसरो के मिसन आउपरेशन कॉम्पलेक्स यानि मॉक्स से देख रहे हैं जो की बैंगलूरू में इस्तित टेलिमेटरी ट्रैकिंग और कमान नेटवर्क इस ट्रैक से प्रसारित किया जा रहा है इस विज्यूल्स आपको पावर डिसेंट के काउंडाउन और उस पत को प्रदर्सित कर रहा है जिस पे चलकर लैंडर आज चंद्रमा के साउथ पोल पे सेफ और सौफ्ट लैंडिंग करेगा आपको ध्यान दिला दूँ इस समय हम लोग पावर डिसेंट सुरू होने से लगभग बाईस मिनट दूर है जो दर्सक थोड़ी देर से जुड़े हैं उनकी जानकारी के लिए बता दें आप लोग इस एतिहासिक पल को इसरो के आफिसियल वेबसाइट फेस्बुक ट्विटर और यूटूब पे भी देख सकते हैं Honorable Dignitaries, Delegates, Scientists, Media Personnel and Dear Viewers, A very good evening to all of you. We at ISRO welcome you to the live coverage of India's prestigious Chandrayanthri Missions Landing Event on the lunar surface. These are the visuals from Mission Operation Complex at ISRO Telemetry Tracking and Command Network. इस्ट्राइक, इस्ट्राइक शिटेद इनममें बेंगालूरू, करनातका. I, आरुशी सेट, and my colleague, Dr. Padamdeo Mishra, are your hosts for the evening, and shall accompany you on the journey of the landing event from power descent start to touchdown. Today we shall be witnessing the final phase of the critical and most technologically challenging mission operations of Chandrayaan 3, वीगेर ये लपर सborड सर्थ लाओ कधिन् से सर्द लंद सब्सकीन इसस्क्रेंद च्टन फाज रटम काउंट तå फ्ठेक्ट प्रेटे करन राक झाल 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 पहला मून मिशन चत्रयान वन अक्तूबर दो हजाराट में पीएसलब धन्यवाद आरुसी अगर मैं सही मायने में कहूं तो अंतरिक्ष का कोई भी मिशन हो और चाहें किसी भी देश के द्वारा संचालित किया जा रहा हो इस रोख मिशन के निश्चित्ता और अनिश्चित्ता के वीच बहुत ही महीन अंतर होता है जिससे की एक मिशन सफल या असफल होता है लेकिन ना हम थके ना हम हारे हमने पिछली कमियों को सुधारते हुए आज पूरी तरह से आस्वस्त किया है कि Lander Module निश्चित तोर पे चंद्रमा के सता पर सेफ और साफ्ट लैंडिंग करेगा सभी दर्शकों के जानकारी के लिए अब हम इसरो के अब तक के सभी लूनर मिशन्स को संचिप्त विवरण प्रस्तुत करेंगे जी हाँ इसरो का पहला मून मिशन चंद्रयान वन अक्टूबर 2008 में PSLV राकेट के द्वारा सफलता प्रुवक प्रक्षेपित किया गया था चंद्रयान वन ने चंद्रमा के सतह पर पानी की खोज करके पहले ही तियास रच चुका है यही कारण है कि आजकल बिस्व के तमाम अंतरिक्ष बैग्यानिक और स्पेस एजन्सिया चंद्रमा को और करीब से जानने के लिए उत्सुक दिख रही है अगर हम बात करें चंद्रयान दो की जो इसरो का दूसरा मिशन है जुलाई 2019 में इसरो के सबसे ताकत्वर राकेट LVM-3 द्वारा सफलता प्रोवक प्रक्षेपित किया गया था और आज भी लगभग चार साल बाद यह चंद्रमा के 100 किलो मिटर के सर्कुलर आर्बिट में घूमते हुए बहुत ही उत्तम क्वालिटी का डेटा प्रदान कर रहा है मिशन के प्रारम में इसकी आयू एक साल निर्धारित की गई थी परन्तु LVM3 दुरा बहुत ही सटीक इंजेक्शन और मिशन मैनेजमेंट के वज़ा से चंद्रयान दो काफी लंबे समय तक कारेरत रहेगा अब तक चंद्रयान दो चंद्रमा के लगभग सभी भागों का चित्र ले चुका है इसका एक बहुत ही महत्वूर्ड पेलोड OHRC यानि की आर्विटर हाई रेजूलूशन कैमरा विश्व का सबसे वहतरीन कैमरा है जो की चंद्रमा के सता का लागातार पिक्चर भेज रहा है अब मैं आरोसी जी से निवेधन करूँगा कि वह आप लोगों को इसरो के बरतमान मिशन चंद्रयान 3 के बारे में बताएं अभी आपने मिश्रा जी के द्वारा सुना इसरो के अब तक के लूनार मिशन का विवरन अब चलते हैं तोर्स चंद्रयान 3, the follow-up mission of Chandrayaan 2 which has been designed to accomplish our mission goals. The primary objective of Chandrayaan 3 mission is the demonstration of safe and soft landing on the lunar surface. This demonstration is a critical aspect for ISRO's future interplanetary missions. In addition to this, the mission objectives also include demonstration of roving capability and conduction of in-situ scientific experiments on Moon's surface. Carried on the shoulders of India's heaviest rocket LVM-3 on the 14th of July, Chandrayaan 3 was placed in the precise elliptic parking orbit of size 170 by 36,500 km. ISRO, in its mission plan of following the incremental trajectory approach, carried a total of five earth-bound manoeuvres. The 5th Apogee Racing Manoeuvre, which took place on the 25th of July, placed the spacecraft in an orbit of 250 by 1,27,000 km. At the early hours of 1st August, the translunar injection was carried out, after which the composite module began the final leg of its long journey of nearly 384,000 km for its rendezvous with the Moon. The TLI was a key step in the mission, enabling the spacecraft to escape Earth's gravitational pull and travel to the Moon. An orbit of 288 by 369,328 km was achieved at the end of the translunar injection. जी हाँ, translunar injection किसी भी interplanetary mission के लिए बहुत ही आवस्यक परन्त कटिन आपरेशन होता है. इस सफल मैनिवर के बाद, चंद्रयान 3 प्रतिवी से दूर निकल कर, चंद्रमा के प्रभाव छित्र में एक hyperbolic trajectory के द्वारा पहुचाया गया. पुनह 5 अगस्ट 2023 को lunar orbit insertion के द्वारा चंद्रयान 3 को 160 km के periloon और 18,000 km के अपो लून के साथ चंद्रमा के elliptical orbit में स्थापित कर दिया गया. TLI के तरह LOI भी एक बहुत जटिल आपरेशन होता है. इसमें हमें यह ध्यान देना आवस्यक होता है कि उपग्रह के बेगमान को एक निश्चित बिंदू से घटाया जा सके. अन्यथा उपग्रह चंद्रमा के प्रभाव छित्र से बाहर निकल जाएगा. LOI के सफलता पुर्वक परिचालन के बाद चंद्रयान 3 की कक्षा को चार बार और परिवर्तित किया गया. इस दोरान चंद्रमा के अधिकतम उचाई को घटा कर एक सो साथ किलो मीटर कर दिया गया. इस पूरी प्रक्रिया में प्रपल्सन माडियूल का लगभग साथ सो पच्पन किलो ग्राम इधन का उप्योग हुआ और चंद्रयान 3 के बेगमान को लगभग आठ सो पचास मीटर प्रसेकेंड कम कर दिया गया. लैंडर माडियूल को लगभग एक सो पचास किलो मीटर के सर्कुलर आर्बिट में स्थापित करने के बाद 17 अगस 2023 को प्रपल्सन माडियूल से अलग कर दिया गया. पुनह लैंडर माडियूल के आर्बिट को दो डूइबुस्ट मैनिवर्स के द्वारा एक सो पचास किलो मीटर के सर्कुलर आर्बिट से घटा कर पचीस गुड़े एक सो तीस किलो मीटर के एलिप्टिकल आर्बिट में स्थापित कर दिया गया. इस दोरान यह भी सिनुष्चित कर दिया गया कि 800 न्यूटन के चारो थ्रटेवल थ्रस्टर्स पावर डिसेंट के समय किसी भी चुनूपती का सामना कर सकें. लैंडर माडूल इस आर्बिट में चार दिन तक चंद्रमा की परिक्रमा करता रहा ताकि इसके सभी सब सिस्टम को पावर डिसेंट से पहले कार्यात्मक रूप से वेरिफाई और वैलिडेट किया जा सके. इस दोरान चंद्रयान 2 और लैंडर माडूल की आपस में बातचीत भी हो चुकी है और संचेप में अब तक की यात्रा की बात करें तो लैंडर माडूल अब तक 21 बार प्रतिवी के और लगभग 120 बार चंद्रमा का चक्कर लगा चुका है और इस पूरी यात्रा में लगभ पावर दिसंट के सुरुवाज से ही लैंडर के अर्बितल प्लेन में बना रहा है. ते तु कित फूर्द दूदिए, we have arrived at the crucial juncture wherein the orbit plane contains the desired landing site at the start of power descent. We are also happy to announce that live images from the Chandrayaan-3 Lander Imager Camera is being received continuously. Convention on the Moon is no ordinary feat. The lander velocity has to be killed from nearly 6048 km per hour without any aid from the thin and tenuous Moon's atmosphere. The lunar dust at the time of landing and the craters and boulders scattered over the Moon's surface make it further complicated to achieve this. The new and improved Chandrayaan 3 design has been built after envisaging all the scenarios which the lander module can encounter. With several software improvements provisioned for full level redundancies, a plethora of special tests, namely the integrated hot test, integrated cold test and lander leg drop tests were carried out for the lander module. The success of these tests has provided great confidence in the performance of all the onboard sensors, propulsion system and associated guidance, control and navigation algorithms. The key findings during the tests have enabled to improve the overall system performance. The largely unexplored south pole of the moon has been chosen as the intended landing site since there is a possibility of finding ice and other minerals which would be vital resources for future explorers. Apart from continuing investigations pioneered by Chandrayaan 1 and Chandrayaan 2, the Chandrayaan 3 mission will also provide invaluable data to the science community around the world. Let us give our viewers a glimpse on the configuration of Chandrayaan 3 mission. Chandrayaan 3 का mission plan लगभग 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 चंद्रयान 2 के तरह ही बनाया गया है. यहां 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 वी सुनिश्चित किया गया है कि चंद्रयान 3 को रॉकेट से अलग होने से ले करके चंद्रमा के निकट्तम कक्षा में स्थापित होने तक सारी गत्विदियां चंद्रयान 2 के तरह ही हो. और अब हम यह कह सकते हैं कि यह प्लान पूरी तरह से सत प्रतिसत सफल रहा हलाकि लैंडर माडूल के सेंसर्स और प्रपल्सन सिस्टम को इस तरह से मजबूत किया गया है कि लैंडर पावर डिसेंट के समय किसी भी आपदा से बाहर आ करके मिसन के मुख्य उद्देश्य को पूरा कर सके इस क्रम में लैंडर के मुख्य सेंसर्स कारा, लासा, लेच बीसी, लडीवी और लेच डैक का कारयात्मक परिक्षड़ भी किया जा चुका है LDV जो कि पूरुडतह स्वदेशी तकनीकी से बनाया गया एक नया सेंसर है, इसका मुख्य कार, लैंडर के विलासिटी को तीनों अक्षों में कंप्यूट करना है पावर डिसेंट के दौरान, लैंडर के सटीक पोजीशन और विलासिटी का ग्यान होना बहुत ही आवस्यक है लिराप यानि लेजर इनर्सियल रिफरेंसिंग और एक्सिलोरोमीटर पैकेज, इस कारे को पावर डिसेंट के दौरान बखुवी निभाएगा ट्रजेक्ट्री जनरेशन, जो कि चंद्रयान थ्री मिसन के लिए बहुत ही अहम है क्योंकि हर आर्बिट मैनिवर के बाद यह सुनिश्चित किया जाता है कि लैंडर की मिसन अब्जेक्टिव को ना बदले इस क्रम में मैं यह भी आपको बता दूं कि आर्बिट डिटर्मिनेशन जो कि उपग्रह के पोजीशन और विलोस्टी को बहुत ही एकुरूइटली बताता है एक बहुत ही कठिन और जटिल कमपुटेशन और एस्टिमेशन होता है यहाँ यह भी जानना महत्वपूर्ण है कि चंद्रयान 2 का ओय चारसी पेलोड अब तक काफी उचे अस्तर का डैम प्रदान किया है जिसके फल सुरूप लैंडिंग साइट के सीमा को बढ़ा कर चार गुडे 2.4 किलो मेटर कर दिया गया है जो कि पावर डिसेंट के दौरान साफ्ट लैंडिंग कराने में काफी सहाइक सिद्ध होगा अबार कि तौरा टौरान साइस कि दौरा उनरोर टायंग कर दो practicing डेलोड एंज कर वार-ड़ हैंड иной र॓रोव के बोफे बीवेलेश पैलोवार, रूरोव इंपलेशी कि अबनुख इंट इं। इं। अली स इंहीवार, शासक अमष ऑ क्टरोवार झेजाफ्स इं relied The thermal probe trust will measure the temperature profile and thermal conductivity of Moon's regolith. The Rambha payload will carry out lunar-ionosphere studies, while the Laser RetroReflector Array shall be a passive location indicator for future spacecraft equipped with Laser Altimeter. The Propulsion Module has not been left behind and an Experimental Shape payload has been added to it as a value addition. It will help in understanding the nature and characteristics of water-rich planets and will also aid in the future study of potentially habitable exoplanets. We are minutes away from the start of technologies of water-rich planets, and will also aid in the future studies of potentially habitable exoplanets. और ALS, which is a series of instructions pre-loaded to the lander module. These instructions include the commands to be executed, data to be collected and analyzed, and decisions to be made and executed autonomously throughout the power descent. जी हाँ, अब हम पावर डिसेंट के बहुत ही करीब आच चुके हैं. हम आपको बताते चलें की पावर डिसेंट को कुल चार चरणों में बाटा गया है. सबसे पहले आता है रफ ब्रेकिंग फेस, जिसमें lander की उचाई को चंद्रमा की सतह से 30 किलो मीटर से घटा कर 7.4 किलो मीटर कर दिया जाएगा. इस पूरी प्रक्रिया को पूरा करने में लगभग साढ़े ग्यारा मिनट लगेगा और इसका सामाना अंतर बेग 1680 मीटर प्रति से घटा कर 358 मीटर प्रति सेंट हो जाएगा. We have continuous flow of lander telemetry data from ISRO's Deep Space Network IDSN 32 located in Belalu, Bengaluru. The data is being acquired real-time by station and is flown to the Mission Operation Complex through our communication links. In addition to it, we also have support from ESA and JPL DSN stations. There will be no ground intervention once the ALS takes charge. The preparation for today's event had started 48 hours before wherein various pre-selections and uplinking of parameters for the autonomous landing sequence were carried out. The whole descent is divided into four phases. The rough braking phase, the attitude hold phase, fine braking phase and the local navigation phase or the terminal descent phase. जी हाँ, attitude hold phase, जोकि power descent का दूसरा चरण है, एक बहुत ही महत्वपूड फेज है. इस 10 सेकेंड के small duration के दवरान, lander के दो महत्वपूड सेंसर, कारा और लासा, lander की उचाई की गढ़ना करेंगे. इस फेस के पूरा होते ही, lander चंद्रमा के सतह से कुल 6.08 km की उचाई पर होगा. During the rough braking phase, the lander velocity shall be brought down from 1680 meters per second to 358 meters per second. The altitude will be brought down from 30 kilometers to 7.4 kilometers at the end of rough braking. Currently, we can see the scientists are analyzing the lander data. जी हाँ, हमें देख सकते हैं कि Mission Operation Complex रूप में बैठे सभी वैग्यानिक ये जो भी डेटा देख रहे हैं, वो Deep Space Network, Ideation 32 के द्वारा प्रोवाइड किया जा रहा है. और अगर हम आप बात करें, Power Descent के तीसरे चरण का जो की Fine Breaking Phase होगा, जिसमें लाइंडिंग साइट से जस्ट आट सो मीटर की उचाई पर वर्टिकली होगा, इस चरण को पूरा होने में लगभग तीन मिनट लगेंगे, और इस चरण के पूरा होते ही, लाइंडर की velocity लगभ लगभग सुनने हो जाएगे. The scientists here at Istraak are glued to their systems, analyzing all sorts of complex data. We are very close to the Power Descent, to the start of the Power Descent Phase. जी हाँ, अगर हमाब बात करें Power Descent के चौथे और अंतिम चरण का, जो की Local Navigation Phase या Terminal Descent Fence भी कहा जाता है, इस दौरान, लैंडर के दो इंजन बंद कर दिये जाएंगे, और लैंडर के सैंसरों द्वारा इसके हाइट और विलोसिटी की गड़ना, इनर्सियल नेविगेशन को भेज दिया जाएगा, इस दौरान, लैंडर 150 मीटर की उचाई को प्राप्त करने के बाद, कुल 131 सकेंड लगाएगा, इस पड़ाओ पे आने के बाद, पुनहा लैंडर 22 सकेंड के लिए हवरिंग करेगा, आप इस समय अपने स्क्रीन पे मिसन आपरेशन कॉम्पलेक्स में बैठे, सभी माननेगड़ों को देख सकते हैं, जो की बहुत ही उच सुकता के साथ टेलिमेटरी डेटा को देख रहे हैं, अभी हम लोग पावर डिसेंट सुरू होने से जस्ट कुछ ही पल दूर है, पावर डिसेंट सुरू होने में लगभग लगभग 30 सेकेंड ही बचा है, और हमको ये सारे डेटा मिसन आपरेशन कॉम्पलेक्स रूम में, आईडेशन 32 के द्वारा, जो की लागातार लैंडर के कनेक्शन में बना हुआ है, प्रदान कर रहा है. जी हाँ, अब हम अब देख सकते हैं, रख ब्रेकिंग फेस की सुर्वात हो चुकी है. प्रफ ब्रेकिंग सो्फ्ट लाधिसा ब्रेकिंगा ब्रेकिंग काकर कुम् hm राधिस छूमसक्कुम् === हम अब भोदी ब्रेकिंग वूमार को अप्रेकिंग है, लाधिस फोन आप सफेटा टूम Sud BT 10.5 minutes. Currently, the laser inertial reference and accelerometer package, LIRAP, is aiding in the navigation. जी हाँ, अभी आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं कि लाइंडर अभ तक कुल 191 km होरीजेंटल दिसा में चल चुका है और अभी तक इसकी विलोस्टी लगभग 31 km बनी हुई है. जी हाँ, कुल 745 km के इस रफ ब्रेकिप फेज में, आप देख सकते हैं कि हम लोग लगभग लगभग अपनी यात्रा 20% कम्प्लीट कर चुके हैं. पावर डिसेंट की यह सुरुवात हम कह सकते हैं कि बहुत ही सटीक और सधी हुई है, जिसमें लैंडर अपने बेगमान को अनुमानी तरिक से घटा रहा है. इसकता हैं, आप देख सब्सक्रावाध तर्च से को कंना मृट थि अनुमान को कि अधेंटूदे हैं, इस निरली 31 किलो मीटर्स। इस दिसा में चल चुका है। इस दोरान आपके स्क्रीन पे इस आरे डेटा इसरो के डीप स्पेस नेटवर्ड से रियल टाइम में आ रहा है। इस मिशन में सेकेंड और थर्ड आरडर गाइडेंस पाली नमियल का प्रियोग हुआ है। जो की इनर्सियल थ्रस्ट और अंगल के हमेशा सुनिश्चित करेगा। झाल रे इसाफ था सुनिश्चित करेगा, स्जूकित करेगा, करेगा दोचीत करेगा है जो टार्ड़ रेटाव वर यूझ ट्रवाट बहाँ क्या हमेंद्चित करेगा। we can see that the vertical velocity of the lander module has been brought down it is continuously coming down and the ALS had already been initiated one hour before the scheduled time of the power descent start following this the throttle label engine electronics module the tech M was switched on and lander was oriented to the favorable attitude yes you can see on your screen that the lander module which had the velocity of 1680 m per second has been increased by 1150 m per second which can be a very majestic start for this rough breaking phase here I am going to tell you that you can see the lander module the altitude is very low and very low which is expected too now let's talk about the current altitude which is around 28.6 km you can see this on the screen chandrayantri lander imager display the lander imager is continuously giving is continuously taking photographs of the moon surface and that is also being streamed here currently the horizontal velocity has been brought down and the distance traveled is 574 km the current altitude is 27 km as can be seen on the screen the next phase after the rough breaking phase is the attitude hold phase which will be for a duration of nearly 10 seconds the lander will be oriented such that both the altimeters will be looking exactly towards the moon surface at the end of this attitude hold phase height measurement update to navigation system will be given from the laser and car band altimeters currently we are in the middle of the rough breaking phase so we can over a few minutes if we can see the plane, to turn around 8 minutes we can see the plane in the distance the lander has reduced direction the horizontal velocity and the horizontal velocity is reduced the horizontal velocity and the horizontal velocity is reduced upon 24 km की उचाई प्राप्त कर चुका है अब तक के आकड़ी को देखते हुए हम कह सकते हैं कि लाइंडिंग पूरी तरह से नामिनल है यहां पर हम देख सकते हैं कि होरिजेंटल विलोस्टी लागातार कम होती हुई दिख रही है यहां तो तुछ बालनर देख फूरम उद ग्यूंट इस करेंटले कि ट्वींटर इस करेंटी तव जहें वी दूब विलोवोगाद विजिए प्रॉट्वाट जू विलोव इस कि अर विलोगंट देख विलोग देख टेखेंट पर जू बच वीथिंट करेंट अवी टारी च 697 km, and the downrange that has to be traveled during this phase is 713.5 km. जी हाँ, अभी आप देख सकते हैं, कि लैंडर की horizontal velocity लगभग लगभग साथ सो 20 meter per second हो गई है, लगभग लगभग हम एका सकते हैं कि 900 meter per second velocity को कम किया जा चुका है. स्था अपल स काजिवक लगभग हम तर ले लाद ओडझ रस लगभग के लगभग हम जाएंगे तवर्ग हुर्थ आपल से से जाओड जा लॉट फग लाद वोच्वा का सबकात हो लगभग हम जालेएंगे तोर्स अप लॉट होल टेख सोर Kommt, और लॉट. इस पहर में एक where we will be expecting sensor update from the laser and car band altimeters. We can see the visualization of the lander module moving towards the moon's surface. The current altitude is nearly 15.2 km and the distance travelled is 754 km. We can also see the image that the lander imager camera has been providing. Yes, during this rough breaking phase, the four throttle engines are being replaced by its vehicle. And the horizontal velocity of the lander is being reduced. After the rough breaking and the attitude hold phase, we shall be having the fine breaking phase, which will continue for nearly three minutes. The whole phase is being driven by the autonomous landing sequencer and there is no intervention from ground. Yes, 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 yes. You can see the current altitude that the current altitude is 10 km. के आसपास है जी हां हम अपने जी हां हमारे प्रधान मंत्री जी स्री नरिंद्र मुझी जी हम सभी का उत्साह वर्धन करने के लिए डक्षडी अफरीका के जुहानस बर्ग से जुड़ गया हैं कि यहां आपे देख सकते हां आएटी जी होल फेस्ट की बहुत ही आगिसा वहां जी अपे देख सकते हैं आएटी त Fish में जी खेल different, भी को आपती हवी ग्लापलिय। आसानी से lander face ने पार कर लिया है और a fine breaking की शुरुवात हो चुकी है अभी हम यह देख सकते हैं कि lander की उचाई लगभग 5.6 km है जो कि इस face के उपरांत लगभग लगभग 800 मीटर हो जाएगी we can hear from the mission operations team that the sensors are performing nominally and we are currently in the midst of the fine breaking phase which is going to continue for three minutes and the altitude is going to be reduced to nearly 800 meters at the end of this phase जी हाँ जैसा कि आरुसी जी ने बताया कि लगभग 3 minutes के उपरां lander की height लगभग 800 meter vertically होगी और यहाँ पे lander की horizontal velocity, vertical velocity, even downrange भी लगभग लगभग सुन्ने होगा we can see the visual of the lander module and we can see that the downrange traveled is nearly 831 kilometers जी हाँ आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं कि lander की उचाई अब चंद्रमा के सतह से लगभग 3 km से कम हो चुकी है we are very close to the moon's surface nearly 2.6 kilometers as we can see कुकी कि जी हाँ, अभी आप देख सकते हैं, कि लेंडर की उचाए, लगभग लगभग, एक किलो मेटर के आस पास है. We are nearing the final phase of the power descent, which is going to be the vertical descent phase or the local navigation phase. जी हाँ, अब हम fine breaking waste के एक्दम करीब आ चुके हाँ, आप तालियों के गड़गड़ाहट से सिंसकते हैं, कि हम लोगों ने तीसरे चरण को भी बहुत ही सफलता पुर्वक हासिल कर लिया है, और अभी हम vertical descent phase में आ चुके हैं, जिसकी शुरुआत भी बहुत ही अच्छे ढंग से हो चुकी हैं. जी, आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं, कि lander क्या height लागातार कम होता जा रहा है, इस समय हम landing side के जस्ट उपर हैं, और इस समय इसकी उचाई लगभग लगभग 600 मीटर के आसपास है, इस phase के दोरान लगभग 150 मीटर के उचाई पे पहुचने के बाद, lander अगेन we are above the landing site, the horizontal as well as the vertical velocity is now being constantly reduced, and the lander module has begun its descent towards the landing site जी हाँ, अपने screen पे देख सकते हैं, यह जो पतनिर्धारित किया गया है, lander पूरी तरह से उसी को ही follow कर रहा है, इस समय हम लगभग 200 मीटर की height से भी कम आ चुके हैं अब हमें देख सकते हैं, कि हम लगभग लगभग 150 मीटर की उचाई पे हैं, चंद्रमा के सतव से we are approaching the vertical descent phase 2, which will have the lander module hovering at nearly 150 meters above the lunar surface जी हाँ, आप इस तालियों के गड़गड़ा हट को सुन सकते हैं, जो कि second hybrid phase के complete होने के बाद, इन सारे वैज्यानिकों के द्वारा की जा रही है जी हाँ, अगर फिर से ध्यान से देखें, तो altitude पुना कम होता जा रहा है, अभी हम लोग लगभग लगभग 135 मीटर की उचाई पे हैं The sensors that are updating at this point are providing confirmation of the safety of the landing site As expected, the retargeting is going on and this is a very good signature for the lander अभी आप यह देख सकते हैं कि lander की उचाई लगभग 75 मीटर के आस-पास बची हुई है Currently, only two engines are now being fired and we are nearly at zero velocity, vertical and horizontal We were hovering and now we are approaching the moon's surface We can see the Honorable Prime Minister, Shri Narendra Modi ji, who is here to encourage us and he is critically looking at the visuals People are applauding Let us all wait to hear from the Secretary Department of Space and Chairman ISRO, Shri S. Somnath Lander module पूरी तरह से safely और softly चंदरमा के सतह पे land हो चुका है यह हम लोगों के लिए बहुत ही गर्व की वात है Hindi में एक कहावत है कि चंदा मामा दूर के लेकिन अब हमें कह सकते हैं कि चंदा मामा अपने घर के बहुत ही ऑंदा, the hard work of the entire ISRO community has come to fruition कि अच्छी चाहिए, खुरुब आपकाराब नीच पर देविता है। लादूू। आपकाराब है। अधर मुठ त्रश्ध मट्रजी देविए, प्रूले आपकाराब। आपकाराब है। आपकाराइ प्रूलें है। India is on the moon. Sir, I request our Honorable Prime Minister to address us and bless us. Thank you, sir. Thank you, sir. राश्ट्र जीवन की चिरन जीव चेतना बन जाती है. ये पल अविश्मनिया है. ये च्छा अभुद्पुर्व है. ये च्छा विक्सिद भारत के संखनात का है. ये च्छा नए भारत के जैगोश्ट का है. ये च्छा मुस्किलों के महा सागर को पार करने का है. ये च्छा जीत के चंद्रपत पर चलने का है. ये च्छा एक सो चालीस करोड धरकनों के सामर्थ का है. ये च्छा भारत में नई उर्जा, नया विश्वास, नई चेतना का है. ये च्छा भारत के उदैमान, भाग्य के अहवान का है. अमर्थ काल की प्रथम प्रभा में सभल ताकि ये अमर्थ भरसा हुई है. हमने धर्ती पर संकल पर लिया और चांद पर उसे साकार किया. और हमारे वेज्ञानिक साथियों नभी कहा, इंडिया इज नाव अन दे मून. आज हम अंतरिक्ष में मै भारत की नई उडान के साक्षी बने हैं. साथियों, मैं इस समय ब्रिक्ष समीट में हिस्सा लेने के लिए दक्षिन आफ्रीका मैं हूँ. लेकिन हर देश वाची की तरह मेरा मन चंद्रयान महावियान पर भी लगा हुआ था. नया इतिहास बनते ही, हर भारतिय जश्न में डूब गया है. हर गर में उत्सम शुरू हो गया है. रदे से मैं भी अपने देश वाच्चों के साथ, अपने परिवार्जनों के साथ, इस उमंग और उल्ला से जुड़ा हुआ हूँ. मैं टीम चंद्रियान को, इस्रो को, और देश के सभी वैज्यानिकों को, जी जान से बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ. जिनों ने इस पल के लिए वर्षों तक इतना परिश्रम किया है, उत्सा, उमंग, आनंद और भावुक्ता से भरे इस अद्भुत पल के लिए मैं 140 करोर देश वाच्यों को भी कोटी-कोटी बढ़ाईया देता हूँ. मेरे परिवार जनों, हमारे वज्ञानिकों के परिश्रम और प्रतिभा से भारत चंद्रमा के उस दक्षिनी दुरू पर पहुंचा है, जहां आज तक दुनिया का कोई भी देश नहीं पहुंच सका. अब आज के बाद से चांद से जुड़े मिठक बदल जाएंगे, कथानक भी बदल जाएंगे, और नई पिड़ी के लिए कहावतें भी बदल जाएगी. भारत में तो हम, हम सभी लोग धर्ती को मा कहते हैं, और चांद को मामा बुलाते हैं. कभी कहा जाता था, चंदा मामा बहुत दूर के हैं. चंदा मामा बहुत दूर के हैं. कर दूर के मामा बहुत थे ख्रवले साथ नकित करें, और उन्य कात्वाद मेगाने कृआंगे सी तूर के लिए मैंखेंगे, इसमेगे हैं भी यह कहते हैं, ऑवे कहते हैं. This is a year in which the world is witnessing India's G-20 presidency. Our approach of one earth, one family, one future is resonating across the globe. So, this human-centric approach that we present and that we represent has been welcomed universally. Our moon mission is also based on the same human-centric approach. Therefore, this success belongs to all of humanity and it will help moon missions by other countries in the future. I am confident that all countries in the world including those from the global south are capable of achieving such feats. We can all aspire for the moon and beyond. My friends, my friends, my friends, Chandraiyan Mahabhiyan ke yuplabdi, भारत की उडान को चंद्रमा की कच्छाओं से आगे जाएगी. हम हमारे सौर मंदल की सीमाओं का सामर्थ पर्खेंगे और मानव के लिए और मानव के लिए ब्रमान की अनेक संभावनाओं को साकार करने के लिए भी जरूर काम करेंगे. हमने बविश्य के लिए कई बड़े और महत्वा कांख्शी लक्षत्ताय किये हैं. जन्द ही सूर्य के विश्त्रित अध्यन के लिए इसरो आदित्य एलवन मीशन लाउंच करने जा रहा है. इसके बाद शुक्र भी इसरों के लक्षों में से एक है. गगन यान के जरिये देश अपने पहले यूमन स्पेस फ्लाइट मिशन के लिए भी पूरी तयारी के साथ जुटा है. भारत बार बार ये साबित कर रहा है कि स्काइद नौर्ड लिमीट. साथियों, साइन्स और टेकनलोजी देश के उजवल भविश्य का आधार है. इसलिए आज के इस दिन को देश हमेशा हमेशा के लिए याद रखेगा. ये दिन हम सभी को एक उजवल भविश्य की और बढ़ने के लिए प्रेरित करेगा. ये दिन हमें अपने संकल्पों की सिध्धी का रास्ता दिखाएगा. ये दिन इस बात का प्रतीख है कि हार से सबग लेकर जीत कैसे हासिल की जाती है. एक बार फिर देश के समीव वैज्ञानिकों को बहुत बहुत बढ़ाई और भविश्य के मिशन के लिए धेरो शुब कामनाएं. बहुत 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 धनिवार. बहुत बहुत बिछान्योबी. कर दिए जिरॉबार शचली सबीहां रफिर्रा तरिक्षा Baptist तरिक्षर्निक जहु 초대 सब्याख्ति उिराग्सी जहिए है। करते हैं अच्छावा फ़े नहां बहुत्पिशन और टीमिद ये इमन्स शॉपके अच्छिव इस साहरे में में इसकाषण करका करश़ घर करेंदाने सब्सक्तर छोडराइटरों आपने लिए लाधने में अस्वाव इसकिवे प्रोड चूर्त चूर्चार्ट इन के जञाल मोल आफ विए प्रड सवीस कुए मयोंगा जार्ट आफ खाया है तौर्ट चूर्ट दोट थानल साथ को चूर्ट प्रॉपसिती आवंज सेजुटेश्ट कर्सथिती ताहिए चूपस्थिती प्रॉपस्षितीज युनियुट अवाली जुट्टी ऑीन की और की इतीन की इतीन, चार्यावालीव जाए वीज का चाह Daar है क καई चाह थार्यो औरीव जई ट्रेर घुटत थार्योंग करेंफ नवीजिसाथ आन पौमainen मत दॉत ब्रीजिटर्स चाहर टेंटर लिट थन टुकाल क्या फजस्तेंटर टे रंटग्ण गौता श्युर गर है। वेरी थPS पर जारी टांब और जैड Так मैं निटैन की मैं सेर्म मैं ले घ्रमा इसरो कुरेंगे मुर्फ, हूष ऑटी हूआ ट्रेंट and supporting all the things in a, carrying out in a proper way. Thank you very much. Associate Project Director Kalpana. Good evening to all. This will remain the most memorable and the happiest moment for all of us, for our team Chandrayaan 3. We have achieved we have achieved our goal flawlessly from the day we started rebuilding our spacecraft after Chandrayaan 3 experience. It has been breathe in, breathe out Chandrayaan 3 for our team and starting from the reconfiguration to all the special tests and the simulations we have conducted meticulously and this has been possible only because of our immense effort from our Chandrayaan 3 team and of course with the with the guidance with the guidance from our Chairman ISRO, our directors and all our experts with all this it has been possible thank you one and all thank you for all the minutest help which has been provided from all the areas of departments thank you thank you Chandrayaan 3 is a result of the work done by thousands of scientists engineers, our staff and industries and support team across ISRO and other places other institutions and Shankaran has been the lead of the center which you know integrated all of these efforts from the last so many years so I request him to speak on behalf of all of you thank you very much for the affection that has been displayed today now today we have achieved what we set out to achieve in 2019 it was delayed by about 4 years but we have done it when Chandrayaan 3 was launched after the separation of the spacecraft from launch vehicle I said I will speak the rest of the things after the soft landing so here I will take couple of minutes to tell the tremendous amount of effort that has been put in by the entire project team when I say project team it is not just only the project director and associate project director of course they are the face of the project they have been living sleeping eating breathing Chandrayaan for the last 4 years they have been supported by such a large number of people particularly in the navigation guidance and control area propulsion system this area the amount of effort that has been put by people the number of simulations that have been done the number of reviews they have gone through the amount of criticism they faced and overcome that it is as a person who has been watching this for the last 4 years along with them my heart feels my heart goes out for them the amount of effort is tremendous that is what ISRO is all about that is what our organization has taught us to do now today this success has put us even more higher responsibility as the honorable prime minister was telling because we have set the bar now so high nothing nothing less than nothing less spectacular than this is going to be inspiring for any of us in the future so as the honorable prime minister mentioned we will be now looking at putting the man in space putting a spacecraft around Venus and landing a craft in Mars work on all these activities are going on for a few years and this success today will inspire us and will spur us to take those efforts even more strongly so that we will make our country proud again and again and again thank you very much for every one of you who have directly or indirectly participated in this mission encouraged us intentionally or unintentionally helpless in all for every one of you a big thank you because even even a casual remark an unintended point can can help a person who is striving to reach a goal the person who is making that remark may not have meant it that way but sometimes it can ignite that's why I said that even unintended help is is very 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 welcome and we are very very thankful for that thank you team Isro for supporting all of us the amount of affection we received when this mission came into this final stage the number of people who gave us confidence that nothing can go wrong and this is going to be successful the amount in fact I was not that much confident because we have seen couple of times issues because I know very well as a person who has been doing in this in this domain for 36 years I know there are thousands of things any of that could can anytime go wrong and derail but so many of the people because that I only see as the reflection of the effort we have put that people are so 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 happy to see this effort and they want us to succeed it is not that we are they know that we are going to succeed the people want us to succeed so thank you very much for everyone for your love and affection we will continue to do our best and make our flag fly Isro's as well as India's flag fly high thank you very much honorable honorable prime minister called me and conveyed his greetings to each one of you you and your family for the wonderful work you did in Isro so thanks thanks are to him for the support that he is giving to us for missions like Chandrayaan 3 and the missions that are in the offing I think that's a great word of you know comfort that we are receiving for pursuing the inspirational work that we are doing for the nation I want to tell you and I want to thank you also for each and everyone who prayed with us in the last many days who wanted this success to happen in Isro I thank all those people in all around the country and maybe beyond the country for their blessings and wishes and affection that he has given to each one of us for doing this work for the last so many years I want to specifically thank some senior people who have been standing with us especially the name of Kiran Kumar sir and Mr. Kamala Kar Shri Kotesha Rao they have been helping so much they were part of the team to help them to get the confidence and get the reviews done to ensure nothing goes with any mistakes and of course this is not the work of us alone this is the work of a generation of Isro leadership and Isro scientists and this is a journey we started in Chandrayaan 1 continued in Chandrayaan 2 and Chandrayaan 2 craft is still working and doing a lot of communication work with us and all the team that contributed to building Chandrayaan 1 and Chandrayaan 2 should be remembered and thanked while we celebrate Chandrayaan 3 and this is an incremental progress and definitely a great huge one it is and thank you so much for all the support and work that you are done thank you thank you thank you thank you झाल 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 झाल